जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy के आपके सबसे फेवरेट यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, आज अपना टॉपिक होने वाला है रीजनिंग में Ranking Test यानी क्रम परीक्षण। विद्यार्थी काफ़ी लंबे टाइम से इस टॉपिक की डिमांड कर रहे थे, क्योंकि अक्सर आप कोई भी एग्जाम में हम जाते हैं तो रीजनिंग में ये टॉपिक हंड्रेड परसेंट हमें पूछा ही जाता है। तो क्यों ना इसको हम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक इसको इस अच्छे ढंग से तैयार करें। जो विद्यार्थी विशेष तौर से कांस्टेबल परीक्षा है, ग्राम सेवक की है, इनकी तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप मेरा विश्वास कीजिए, इस क्लास को यदि आपने पूरा देख लिया तो इस टॉपिक का जो डर है वो आपका जड़ से मैं ख़त्म कर दूंगा। बिल्कुल कुछ विद्यार्थी बोल रहे हैं कि सर हमें थोड़ा क्वालिटी में साफ नहीं दिखाई दे रहा है। यदि क्वालिटी में नहीं दिखाई दे रहा है तो आपका जो मोबाइल है उसकी थोड़ी जो क्वालिटी है उसकी क्वालिटी थोड़ा आप यूट्यूब पर उस वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लें, तीन सौ साठ, चार सौ अस्सी या सात सौ बीस पर क्वालिटी कर लें ताकि आपको स्पष्ट दिखाई दे। और मोबाइल को फुल स्क्रीन पर करके थोड़ा जूम भी आप कर सकते हैं। बिल्कुल मैं यहाँ पर पूरा कोशिश करूंगा, पूरी प्रयास करूंगा आपको समझाने का। सभी अंत तक बने रहे इस क्लास में। तो यहाँ पर आप देखोगे तो एग्जाम में आपका सीधा प्रश्न बनेगा। प्रश्न कैसे बनते हैं, प्रश्न कैसे बनता है कि आपको पूछा जाएगा कि ये जो पंक्ति आपको दिखाई दे रही है इस पंक्ति में सी का कौन सा स्थान है, तो एक, दो और तीन, तो सी का स्थान तीसरा है। ठीक है, उसी प्रकार से यदि मैं इनको यहाँ पर लिख दूं, ये यहाँ पर बाएं से, यदि आपको पूछा जाए पेपर में कि बाएं से सी का कौन सा स्थान है, तो बाएं से सी का तीसरा स्थान है। ध्यान से देखना, छोटी छोटी चीजें बता रहा हूं स्टार्टिंग में। यदि आपको पूछेगा कि दाईं ओर से सी का कौन सा स्थान है, तो दाईं ओर से एक, दो, तीन और चार, दाएं ओर से सी का स्थान हो गया चौथा स्थान। यदि आपको पूछे कि इस पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं, तो पंक्ति में कितने हैं, A B C D E F. तो यहाँ पर आप देखोगे तो सी का इधर से तीसरा स्थान है और बाएं से और दाईं ओर से, दाईं ओर से ये बायां है और ये दायां है। बायां दायां आपको पता होना चाहिए, ये बायां भाग है और ये दायां भाग है, ध्यान रखना। ये अपना बायां हाथ है और ये अपना दायां हाथ है। तो यहाँ पर देखो बाईं ओर से तीसरा स्थान है सी का और दाईं ओर से चौथा स्थान है, तो तीन और चार टोटल कितने हो गए, सात हो गए। क्या इस पंक्ति में सात छात्र है? क्या सात है? तो सात नहीं है, ध्यान रखना। पंक्ति में कितने हैं फिर इसमें से आपको एक माइनस कर लेना है, तो कितने हैं, छह है। इसका कारण ध्यान रखना, एक आपको माइनस करना है क्योंकि इस सी की जो ये सी है इसकी गिनती दो बार हो चुकी है, एक बार बाईं तरफ से भी हो गई, एक तरफ दाईं दाईं तरफ से भी हो गई, इसकी वजह से इसका आंसर दोनों को जोड़ने पर सात आया, लेकिन आपको इसमें से एक माइनस कर लेना है। ठीक है, तो छः आ गया। उसी प्रकार से अब एक मैं प्रश्न आपके लिए लेके आ रहा हूं ताकि आप अच्छे ढंग से समझ सकें।
इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखें। प्रश्न आपके सामने है, जिसको दिखाई साफ नहीं दे रहा है वो थोड़ी क्वालिटी बढ़ा ले, 480 कर ले और इसके बाद में आप मोबाइल को फुल स्क्रीन पर करके देखें, ठीक है। छात्रों की एक पंक्ति में गौरव का बाएं छोर से 12वां स्थान है, वे दाएं छोर से 18वां स्थान है, तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? ऐसा प्रश्न आपको पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। ये पहला ही प्रश्न है और अपनी पहली ही टाइप है। ध्यानपूर्वक देखना, मैं बिल्कुल आपको बेसिक से बता रहा हूं, ध्यानपूर्वक देखना। बाएं छोर से, ये आपका बायां है और ये इधर वाला दायां है, तो बाएं छोर से इधर से गौरव का 12वां स्थान है। कौन सा स्थान है? 12वां है गुरुजी, ठीक है, 12वां हो गया रे। यहाँ पर दाएं ओर से 18वां स्थान है, तो ये अपना दायां है, तो इधर से दाईं ओर से, इधर से रे, इधर से दाईं ओर से 18वां स्थान है। कौन सा है? 18वां। तो पंक्ति में कुल कितने छात्र है, ये इतना मैंने बता दिया। अब आप मुझे बताएं कि इस पंक्ति में कुल कितने छात्र होंगे। बिल्कुल बताएं, देखें किस किस का राइट आंसर आता है। बाईं ओर से 12वां है, दाईं ओर से 18वां है, तो पंक्ति में कुल कितने छात्र है? यहां पर देखें, 12 प्लस 18 कर लो, 12 प्लस 18 किया तो आपका 30, कितना हुआ? 30। तो जो विद्यार्थी बता रहे हैं 30 है तो उनका गलत है। यही गलती करते हो आप एग्जाम में, ऐसी गलती ना करें। आपको क्या करना है, इधर देखो, इधर से 12वां है और इधर से 18वां है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि गौरव का हम बाईं तरफ से भी इसको काउंट कर लिया और दाएं से भी इसको हमने काउंट कर लिया, लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट तो एक ही है, तो इसका मतलब इसकी काउंटिंग एक ही बार होगी, एक यानी माइनस कर लेना है, तो इसका आंसर आ जाएगा 29। कितना आ जाएगा? 29। बिल्कुल 29 जो विद्यार्थी बता रहे हैं उन सभी का राइट है, क्योंकि हमने इधर से भी काउंट कर लिया, इधर से भी काउंट कर लिया इसको, लेकिन स्टूडेंट तो एक ही है, तो काउंटिंग दोनों तरफ से एक बार ही होगी। तो एक तरफ से इधर से हम काउंट कर लेते हैं तो इधर से अपने आप यहाँ पर काउंटिंग क्या हो जाएगी, एक माइनस कर लेना है, तो 29 इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न है कि छात्राओं की एक पंक्ति में दीपिका दीपिका आगे से 16वीं है। ध्यान रखना, ये यहाँ पर पंक्ति है और इस पंक्ति में आगे से दीपिका 16वीं है। कौन सी है? 16वें स्थान पर है। वह पीछे से 22वीं है, तो इधर से पीछे से, ये इधर से लाइन में है, पीछे से कौन से स्थान पर है? तो गुरुजी पीछे से 22वें स्थान पर है, 22वीं है। तो इसमें और कितनी छात्राओं को शामिल किया जाए ताकि इनकी संख्या 45 हो जाए? तो पहले आपको पता करना है कि इस पंक्ति में कितनी छात्राएं हैं। तो 16 और 22, 16 और 22 कितना हो गया?
सोलह और बाईस को हमने ऐड किया तो आपका हो गया थर्टी एट। कितना हो गया? अड़तीस हो गया। तो क्या इस पंक्ति में अड़तीस छात्रा है? नहीं, क्योंकि हमने इसको आगे से भी काउंट कर लिया और पीछे से भी काउंट कर लिया, यानी इसमें से एक हमको माइनस कर देना है। हमें क्या कर देना है? माइनस कर देना है। तो यहाँ पर है थर्टी सेवन। इस पंक्ति में कितनी छात्राएं हैं? सैंतीस है। हमें यहाँ पर पूछा गया है कि कितनी छात्राओं को शामिल करें ताकि इनकी संख्या पैंतालीस हो जाए। तो पैंतालीस में से सैंतीस को माइनस कर लो। पैंतालीस में से सैंतीस को माइनस किया तो पीछे बचा आठ। तो कितनी छात्राओं को शामिल करें कि संख्या क्या हो जाए? यहाँ पर पैंतालीस हो जाए। तो आठ छात्राओं को हमें ऐड करना है। तो बिल्कुल आठ आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। बिल्कुल बेसिक है, ये तो समझ में आया होगा कि देखो दीपा है आगे से सोलहवें स्थान पर है और पीछे से बाईसवें स्थान पर है। तो इस पंक्ति में कितने होगी, यहाँ पर कितनी छात्राएं होगी? सोलह और बाईस आपको ऐड कर लेना है, तो कितना हुआ? अड़तीस हुआ। तो अड़तीस में से एक माइनस कर लेना है। अब आप बोलोगे एक माइनस कैसे किया? क्योंकि हमने दीपा को आगे से भी काउंट कर लिया और पीछे से भी काउंट कर लिया, और आगे से भी काउंट कर लिया और पीछे से भी काउंट कर लिया, यानी ये दोनों तरफ से काउंट हो रही है, लेकिन दीपा तो एक ही है, तो इसको एक तरफ से माइनस कर देते हैं वापिस। तो सैंतीस हुआ। अब पीछे पूछा गया कि शामिल कितनी को शामिल करें कि पैंतालीस संख्या हो जाए, तो पीछे कितनी बची? सैंतीस और पैंतालीस में कितना अंतर है? आठ का अंतर है, तो बिल्कुल आठ इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आया तो क्लास को लाइक जरूर करें। आगे बढ़ते हैं और भी नई टाइप हम देखते हैं। देखो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। एक कक्षा के छात्रों की पंक्ति में कुमार गौरव पंक्ति के दोनों छोर से सोलहवां है। उसी कक्षा की छात्राओं की पंक्ति में मोनिका आगे से ग्यारहवीं व पीछे से नौवीं है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? आंसर बताएं। देखिए कमेंट बॉक्स में किस किस को आ रहा है। यहाँ पर देखो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है और ज्यादा नहीं लगाना। इसमें हमें क्या करना है, कुमार गौरव पंक्ति के दोनों छोर से सोलहवां है, समझने का प्रयास करना। ये पंक्ति है, ये क्या है? पंक्ति है। इसमें दोनों छोर से, यानी इधर से भी, बाएं से भी और दाएं से भी, दोनों छोर से सोलहवां है, यानी मध्य में है, ये बीच में है। कहां पर है? यहाँ बीच में है और सोलहवें स्थान पर। तो ये बीच में सोलहवें स्थान पर है, तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं कि इस पंक्ति में कुल कितने छात्र होंगे। कौन बताएगा इस पंक्ति में कितने छात्र होंगे? मैं एक पंक्ति के बीच में खड़ा हूं, मैं बाएं ओर से और दाएं ओर से सोलहवां हूं, तो इस पंक्ति में कितने छात्र होंगे? तो मेरे इधर भी कितने होंगे? पंद्रह होंगे, और इधर भी क्या होंगे? पंद्रह होंगे, यानी पंद्रह और पंद्रह कितने हो जाएंगे दोनों तरफ, यानी कि मैं बात करूं सोलह प्लस सोलह, यानी कि कितने हो जाएंगे? बत्तीस, बत्तीस माइनस एक कितने हो गए? इकतीस। तो इस पंक्ति में कितने छात्र हो जाएंगे? इकतीस, क्योंकि पंद्रह मेरे इधर हैं, अरे सोलहवें नंबर पर मैं हूं, तो एक से लेकर यहाँ पर पंद्रह छात्र इधर हो गए, और इधर भी पंद्रहवें हैं, इधर भी कितने हो जाएंगे? पंद्रह, क्योंकि मैं सोलहवें हूँ, तो पंद्रह पंद्रह तीस, और सोलहवें नंबर पर यहाँ पर मैं हो गया, यानी कि इस पंक्ति में कितने? इकतीस छात्र हो गए। कितने हो गए? इकतीस।
अब यहाँ पर दूसरा पूछा गया कि उसी कक्षा की छात्राओं की पंक्ति में दूसरी पंक्ति और है जिसमें छात्राएं हैं, तो यहाँ पर ये याद रखना इकतीस, तो इस छात्राओं की पंक्ति इसको हम वापस देखते हैं, इसको एक बार मैं हटा देता हूँ, इधर इकतीस आप ध्यान रखना। दूसरा पूछा गया है कि छात्राओं की पंक्ति में मोनिका आगे से, यहाँ से आगे से कौन से स्थान पर है, ग्यारहवीं है, ये ग्यारहवें स्थान पर कौन है, मोनिका है। और पीछे से नौवीं है, यानी इधर से बात करूं मैं पीछे से है तो पीछे से मोनिका कौन से स्थान पर है, नौवें स्थान पर है। तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं, कुल छात्र पूछे गए हैं। यहाँ पर देखो ये गौरव भी शामिल होगा और मोनिका, इन दोनों की जो लाइन है पंक्ति है दोनों को काउंट करना है। लेकिन इस पंक्ति में आप मुझे पहले बताओ कि कितने यहाँ पर छात्राएं हैं। देखो मोनिका इधर से ग्यारहवें स्थान पर है और पीछे से नौवें स्थान पर है, तो इस पंक्ति में कितने हो गए, मैंने बताया था ग्यारह प्लस नौ, ग्यारह प्लस नौ कितने हो गए, बीस, बीस माइनस एक कर लो क्योंकि ये दोनों तरफ से काउंट हो रही है, आगे से भी हो रही है और पीछे से भी हो रही है, तो उन्नीस हो गए। कितने हो गए इस पंक्ति में, उन्नीस छात्राएं हो गई। तो उन्नीस और उसमें थे इकतीस, तो उन्नीस और इकतीस को आप ऐड कर लो तो कितना हो जाएगा, बिल्कुल पचास, कितना हो जाएगा पचास। अतः कुल यहाँ पर कितने हो जाएंगे छात्र इस कक्षा में, पचास हो जाएंगे। आपको समझ में अच्छे ढंग से आया होगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है साथियों, आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो थोड़ी वीडियो की क्वालिटी आप बढ़ा लें, चार सौ अस्सी पर कर लें या इसको थोड़ा जूम आप कर सकते हैं। एक कक्षा में, एक कक्षा में एक परीक्षा का आयोजन हुआ। परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की पंक्ति में राजेश प्रथम छोर से इक्कीसवां व अंतिम छोर से सैंतालीसवां है। यदि ग्यारह विद्यार्थी परीक्षा के दिन अनुपस्थित थे व आठ विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए तो कुल विद्यार्थियों की संख्या व परीक्षा में बैठे विद्यार्थियों की संख्या कितनी होगी? बिल्कुल यहाँ पर अच्छा प्रश्न है और थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, कोई ज़्यादा खास नहीं है। क्या होगा, क्या करना है, परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की पंक्ति में राजेश प्रथम छोर से इक्कीसवां है, तो यहां से आप देखोगे तो ये प्रथम छोर से राजेश है इक्कीसवां, राजेश कौन सा है, इक्कीसवां है। वह अंतिम छोर से सैंतालीसवां है, यानी पीछे से, अंतिम छोर यानी पीछे से राजेश है सैंतालीसवां। तो इस पंक्ति में कितने छात्र हो गए, इस पंक्ति में कितने छात्र हुए बताएं देखें। बिल्कुल कितने हुए, इक्कीस और सैंतालीस को जोड़ो, इनको ऐड करो और माइनस ए कर लो। क्या कर लो, माइनस ए कर लो। तो माइनस ए क्या तो आ जाएंगे सिक्सटी सेवन। तो इस पंक्ति में कितने छात्र है, सिक्सटी सेवन है, ध्यान रखना। आगे देखें, यदि ग्यारह विद्यार्थी परीक्षा के दिन अनुपस्थित थे, अनुपस्थित कितने विद्यार्थी है, ग्यारह, ग्यारह विद्यार्थी यानी इन्होंने परीक्षा नहीं दी।
वे आठ स्टूडेंट अनुत्तीर्ण हुए, यानी अनुत्तीर्ण यानी फेल कितने हुए, फेल कितने विद्यार्थी हुए, बिल्कुल यहाँ पर आठ विद्यार्थी फेल हुए, ठीक है। तो कुल विद्यार्थियों की संख्या व परीक्षा में बैठे विद्यार्थियों की संख्या कितनी होगी? दो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया आपसे, दो प्रश्न पूछे गए हैं, कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो कुल कितने हैं, सड़सठ तो यहाँ पर हो गए सिक्सटी सेवन, इसमें ये ऐड कर दो अनुत्तीर्ण हुए या अनुपस्थित रहे, तो कुल विद्यार्थी कितने हो गए, आठ और ग्यारह कितने हो गए, उन्नीस, तो इसमें ऐड किया तो कितना हो गया, छियासी। तो कुल विद्यार्थी कितने हैं, छियासी है। आगे प्रश्न पूछा गया है कि परीक्षा में बैठे विद्यार्थियों की संख्या होगी, परीक्षा में कितने बैठे, एक तो देखो ये सड़सठ है, इन्होंने एग्जाम दिया और यहाँ पर अनुपस्थित रहे ग्यारह और अनुत्तीर्ण हुए, यहाँ ये अनुत्तीर्ण हुए ये विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने परीक्षा तो दी है लेकिन ये क्या हो गए, अनुत्तीर्ण हुए, यानी ये पास नहीं हुए परीक्षा में। तो टोटल विद्यार्थी कितने हैं जिन्होंने यहाँ पर जिन्होंने परीक्षा दी वो 75 हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, 75। तो इसका आंसर क्या आएगा, दो प्रश्न पूछे हैं, कुल विद्यार्थी, कुल विद्यार्थी 86 आ गया और परीक्षा में बैठे विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, 75, कितनी है, 75। और अनुत्तीर्ण कितने हुए यानी अनुपस्थित कितने रहे जिन्होंने परीक्षा नहीं दी, तो वो 11 विद्यार्थी है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है। बिल्कुल यहाँ पर इसी चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ पर दोनों तरफ से काउंट करके एक माइनस कर देना। बिल्कुल अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न है कि छात्राओं की एक पंक्ति में नेहा बाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है, इस पंक्ति में प्रिया दाएं छोर से दसवें स्थान पर है। यदि दोनों छात्राएं परस्पर अपना स्थान बदल ले तो नेहा बाएं छोर से पच्चीसवीं होगी, तो पंक्ति में कुल कितनी छात्राएं हैं? आंसर बताएं, देखें जिसको भी आ रहा है। बिल्कुल इसको हम सोल्व करते हैं। नई टाइप है अगली आपकी सेकंड टाइप। एक पंक्ति में नेहा बाएं छोर से, ये अपना बायां छोर है, इस छोर से जो नेहा है, नेहा को मैं एन लिख देता हूं, बाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है। किस स्थान पर है? पंद्रहवें स्थान पर। इस पंक्ति में, इसी पंक्ति में प्रिया दाएं छोर से, ये आपका दायां छोर है और इस दाएं छोर से प्रिया दसवें स्थान पर है, ये प्रिया आपकी दसवें स्थान पर है। यदि दोनों छात्राएं परस्पर स्थान बदल ले, अब ये दोनों छात्राएं क्या कर रही है, अपना स्थान बदल रही है, तो यहाँ पर नीचे इसका स्थान बदल देते हैं, दोनों का स्थान बदलेगी तो नेहा की जगह क्या आ जाएगी, प्रिया आ जाएगी, और प्रिया की जगह नेहा आ जाएगी। ठीक है, इन्होंने अपना स्थान बदल लिया है। यदि स्थान बदल ले तो नेहा बाएं छोर से पच्चीसवीं होगी, ये नेहा रही। स्थान बदलने के बाद ध्यान रखना, नेहा बाएं छोर से, ये बायां छोर है, यहाँ से पच्चीसवीं हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी, पच्चीसवीं। तो यहाँ से आप देखोगे तो बाएं छोर से इसका पच्चीसवां स्थान है और दाएं छोर से इसका दसवां स्थान है। कौन सा है, दसवां।
क्योंकि इन्होंने अपना स्थान बदल लिया। तो इधर से इसका क्या है, दसवां है और इधर से पच्चीसवां है, तो दस और पच्चीस ऐड करो तो बताना है आपको कि पंक्ति में कुल कितनी छात्राएं हैं। दस और पच्चीस हो गया पैंतीस, कितना हो गया पैंतीस। पैंतीस में से एक आप माइनस कर लो क्योंकि इसको डबल बार हम काउंट नहीं करेंगे, तो आपका आंसर आ जाएगा थर्टी फोर। तो पंक्ति में कितनी छात्राएं हैं, थर्टी फोर, बिल्कुल थर्टी फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों। समझ में नहीं आया एक बार वापस बताऊं, जिसको समझ में नहीं आया एक बार वापस बता रहा हूं। यहां पर आप देखें, नेहा का बाईं ओर से पंद्रहवां स्थान है और दाईं ओर से प्रिया का दसवां स्थान है। बाद में ये दोनों आपस में स्थान को बदल रही है, यानी नेहा की जगह प्रिया आ गई, नेहा की जगह प्रिया आ गई और प्रिया की जगह नेहा आ गई। स्थान बदल लिया लेकिन इनका संख्या है वो सेम, ये ध्यान रखना। इधर से ये पंद्रहवें नंबर पर ये हो गई और दसवें नंबर पर नेहा हो गई। अब अब क्या हुआ, नेहा बाएं छोर से पच्चीसवीं है, हमें पता चल गया कि नेहा बाईं ओर से पच्चीसवीं है और हमें यह भी पता है कि ये दाईं ओर से कौन से स्थान पर है, दसवें स्थान पर है। तो हमें पता करना है कि कुल कितनी छात्राएं हैं पंक्ति में, तो 25 और 10 को ऐड किया, इनका योग कर लिया दोनों तरफ से नेहा का, तो अपने बार 35 आया। तो दोनों तरफ से इसको काउंट नहीं करेंगे तो एक माइनस कर देंगे, 34 आ जाएगा। बिल्कुल। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न सेम ही है जो पीछे वाला हमने कवर किया था कि छात्रों की एक पंक्ति में राहुल आगे से सोलहवां व आंसू पीछे से ग्यारहवां है। यदि दोनों परस्पर अपना स्थान बदल लें तो तो राहुल तो राहुल पीछे से चौदहवां हो जाएगा। तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? तो ध्यान रखना कैसे, बिल्कुल जिसको आ रहा है बताएं कमेंट बॉक्स में, क्लास को लाइक जरूर करें। राहुल आगे से सोलहवां है, यहां से मैं बात करूं आगे से तो ये राहुल हो गया सोलहवां, कौन से नंबर पर हो गया सोलहवां, ठीक है। आंसू पीछे से ग्यारहवां है, पीछे से यानी नीचे से आंसू कौन से स्थान पर है, ग्यारहवें स्थान पर है, ठीक है। यदि दोनों परस्पर स्थान बदल लेते हैं, अब इन्होंने अपना स्थान ही बदल लिया, स्थान बदल लिया तो इस प्रकार से इनका स्थान बदल जाएगा। कैसे, राहुल की जगह आंसू आ जाएगा और आंसू की जगह राहुल आ जाएगा, ठीक है। आंसू की जगह राहुल आ गया और राहुल की जगह आंसू आ गया। तो यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर देखो ये पीछे से जो है ये आपका राहुल नहीं है, ये आंसू है, ठीक है। आंसू है वो पीछे से चौदहवां हो जाता है, आंसू है ये पीछे से क्या हो जाएगा, चौदहवां हो जाता है। तो आप यहाँ पर देखोगे, आप यहाँ पर देखोगे तो हमें पता चल गया कि आंसू वो आगे से सोलहवें नंबर पर है, आगे से सोलहवें नंबर से और पीछे से चौदहवें नंबर पर है। कितने नंबर पर है, चौदहवें नंबर पर है। तो आपको यहाँ पर दोनों को काउंट कर लेना है। तो दोनों को काउंट किया तो कितना हो गया, तीस हो गया। सोलह और चौदह कितना हो गया? तीस हो गया। तो इस पंक्ति में कुल कितने छात्र हो गए? तीस छात्र हो गए। तो तीस राइट है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमने आंसू को दो बार काउंट कर लिया है, इसमें से एक आपको माइनस कर देना है। आगे से भी काउंट किया, पीछे से भी किया, एक माइनस किया तो आंसर आया आपका ट्वेंटी नाइन। तो इस पंक्ति में टोटल उनतीस छात्र हो जाएंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर देखो, छात्राओं की एक पंक्ति में रेणु बाएं छोर से उन्नीसवीं है, वे हेमा दाएं छोर से ग्यारहवीं है। यदि वे दोनों अपनी जगह परस्पर बदल लें तो हेमा दाएं छोर से बाईसवीं हो जाएगी। तो इसमें कुल कितनी छात्राएं हैं? तो सबसे पहले हमें क्या करना है, रेणु बाईं ओर से उन्नीसवीं है तो हम बाईं ओर से देखेंगे तो ये रेणु रेणु कितने नंबर पर है? उन्नीसवें नंबर पर, ठीक है। हेमा दाईं छोर से ग्यारहवीं है तो हेमा इधर से कितने नंबर पर हो गई? हेमा ये ग्यारहवीं हो गई। यदि दोनों परस्पर अपनी स्थान बदल लेती है तो यहाँ से आप समझोगे, इधर से यदि ये स्थान बदल लेती है तो रेणु की जगह हेमा आ जाएगी और हेमा की जगह आ जाएगी आपकी रेणु, ठीक है। रेणु की जगह हेमा आ गई और हेमा की जगह रेणु आ गई, स्थान बदल लिया तो हेमा दाएं छोर से बाईसवीं हो जाएगी। हे हेमा, ये हेमा दाएं छोर से, कौन से छोर से? ये अपना दायां छोर है, इस दाएं छोर से कितने नंबर पे हो जाएगी? बाईसवीं हो जाएगी, दाएं छोर से बाईसवीं हो जाएगी। तो कुल कितनी छात्राएं हैं? तो हमें पता चल गया कि हेमा दाईं ओर से बाईसवें नंबर पर है और बाईस बाएं ओर से हम बात करें तो बाएं ओर से हम उन्नीसवें नंबर पर है, क्योंकि रेणु की जगह आ गई, रेणु उन्नीसवें नंबर पर थी तो उन्नीसवें नंबर पर हेमा हो गई। तो उन्नीस और बाईस को आप क्या कर लो, ऐड कर लो, क्या कर लो, ऐड कर लो और माइनस एक कर दो। क्या कर देना है? माइनस एक। तो आपका कितना हो गया? बत्तीस, बयालीस, इकतालीस, तो माइनस एक किया तो हो गया आपका चालीस। तो कौन से कुल छात्राएं कितनी है? चालीस, फोर्टी, बिल्कुल चालीस। जिसका भी आंसर आ रहा है उन सभी का राइट है। आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल गुड इवनिंग, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि छात्रों की एक पंक्ति में नीरज आगे से अठारहवां है और उसी पंक्ति में राजू पीछे से इक्कीसवां है। यदि दोनों परस्पर स्थान बदल लेते हैं तो नीरज आगे से चौबीसवां हो जाता है। तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, वही पहले वाली Trick काम में लेना है। नीरज आगे से, इधर से मैं बात करूं आगे से, तो ये नीरज एन लिख देता हूं, नीरज को, ये अठारहवें नंबर पर है। कितने नंबर पर है? अठारहवें नंबर पर। उसी पंक्ति में राजू पीछे से इक्कीसवें नंबर पर है, ये राजू है और ये पीछे से इक्कीसवें नंबर पर है। ये दोनों परस्पर स्थान बदल लेते हैं। स्थान बदलने का मतलब है कि नीरज की जगह आपका राजू आ जाएगा और राजू की जगह आपका नीरज आ जाएगा, यानी कि राजू अठारहवें नंबर पर हो गया और बिल्कुल, और नीरज आपका इक्कीसवें नंबर पर हो गया। यदि दोनों परस्पर स्थान बदले तो नीरज आगे से चौबीसवां हो जाता है नीरज आगे से, इधर से, ये आगे से है तो इधर से ये नीरज कितने नंबर पर है, चौबीसवें नंबर पर है। तो पंक्ति में कुल छात्र कितने हैं, तो हमें ये पता चल गया कि आगे से नीरज चौबीसवें नंबर से है और पीछे से नीरज है वो इक्कीसवें नंबर पर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इक्कीसवां नंबर अब किसका है, नीरज का है, क्योंकि इन्होंने स्थान बदल लिया। तो 21 और 24 हम दोनों का आगे पीछे से इसका पता चल गया, तो यहाँ से हम अनुमान लगा सकते हैं। तो कितने नंबर पर हो जाएगा, चौवालीस, इक्कीस और ये कितना हो गया चौबीस, पैंतालीस। पैंतालीस हुआ, पैंतालीस में से एक माइनस कर लो तो कुल कितने छात्र हो गए, फोर्टी फोर, चौवालीस छात्र। बिल्कुल फोर्टी फोर इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो आज की क्लास में इतना ही, ताकि क्लास लंबी ना हो, और कल की क्लास में बाकी हम आगे और बढ़ेंगे, बाकी आगे और बढ़ेंगे। अभी ये टॉपिक समाप्त नहीं हुआ है, कल की क्लास में थोड़ी लंबी करेंगे, लेकिन उसको समाप्त करने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।